नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका सस्री लर्णिंग पाइंट बाइजिंग सर आज हम करेंगे 28 जून की सिफ्ट वन का पेपर ठीक है 27 तारिक के सभी कंप्लीट हो गए उनको भी जाकर देख लेना चलो फिर स्टार्ट करते हैं उसको बिना टाइम बेस्ट के हुए और हा सब्सक्राइब तो यह बन गया 130 में से 15 अगला सवाल अब इस सवाल को देखो आपको क्या करना था वैलू फाइंड आउट करनी थी ठीक है और सॉल्व कैसे करेंगे वो मैं बता देता हूं यहां पर देखो इसका और इसमें गुणा किया क्वाडिंटिक एक्वेशन है और मैं इस चार के ऐसे फैक्टर करो की गुणा करने पर मैने, चार आ जाये है जोडने या गटाने पर प्लस का तीन आजाए है तो अगर 4 और मैं एक लिखले तो चार एक का गुणा करेंगे तो माइनस का चार चार से देखो एक जोड देंगे तो क्या आजाएगा ये आजाते हैं कॉस ठीटा के मान लेकिन ये ध्यान रखना जैसे ही आपने ये फ्रेक्टर निकाले साइन चेंज कर दो माइनस का चार प्लस का बन इसके बाद इसके साथ जो कॉफिसेंट लिखा है उससे भाग कर दो माइनस वाला लेना नहीं है यानि कि यहाँ पर क्यूं नहीं लेना माइनस वाला रेंज भी दी गई थी ठीक है तो ऐसे ही नहीं कि नहीं लिया गया है तो यह डारेक्ट आ जाएगा कॉस एक आमान एक बटे में दो यानि कि यहाँ पर लिखेंगे कॉस में एक बटे दो किसका आमान होता है साथ टिगरी का तो कंपेर करेंगे ए बरावर कितना आ गया साथ अगला सवाल अब इस सवाल को देखो भाई सबसे पहले तो आओर हाँ इसमें यह रख जरूर लेना वैलू ऐसा नहीं कि आप छोड़ दो उसको करके ओप्सन से यह हो गया हमारे पास साथ 13 एक सो चार वन जीरो हो गया फोर जीरो माइनस का 91 अपान में फोर हो गया यानि कि अगर हम इदर करते हैं तो 10 से एक गया तो 9 बच गया इदर बचा 13 से 9 गया तो 4 हो गया इदर बचा 9 बटे में हो गया 4 अब यहां पर देखो यह काई का साइन था डिवाइड का साइन था तो 1, 8, 9, 8 हो गया गुणे का करेंगे 4 उपर हो गया 9, 4, 8, 9 आ जाएगा तो यह पूरा-पूरा कितनी बार चला जाएगा दो बार 4, 9, 36 तो जादा हो जाएगा यानि का 8 आंसर आ गया अगला सवाल 5 cm तरज्या वाला एक लड़ू एक दुकंदार का है उसी एक ही लड़ू से इतनी cm तरज्या के कितने लड़ू बनाए जा सकते लड़ू कैसे काम करता है गोले की तरह काम करता है 25, 52, 52 का क्यूब आंसर क्यूंकि आपको दोनों के वॉल्यूम बराबर करने पड़ेंगे और वॉल्यूम में 4 वटे 3 पाई आर क्यूब आता है तो यह एन गोले बने चार वटे 3 आएगा वो दोनों तरफ से हमने काट दिया इधर 2.5 लिख लो इधर 5 लिख लो यहनि कम इसको यह भी तो लिख सकते थे पाबर में 3 बराबर में यहन हो गया तो यह चीज अमने डारेक्ट कर लिए थी 25 दूनी 50 दो का क्यूब कर दिया तो यह आपको ओरल करना था अगला सवाल अब इसमें देखो यह तो सब गोड़े में लिखा हुए थे 5 बीस हो गया और यह देखो माइनस है माइनस है माइनस है यह निकी 3 बार आया तो माइनस का 20 A X हो गया 20 A X इदर करेंगे यह भी सब गोड़े में लिखा हुआ 3 तरका 9 हो गया 9 चका 54 हो गया माइनस है माइनस है माइनस है माइनस तो इदर कर देगे माइनस का 54 A बरावर मोगया 6 A यह A से A तो सारे कैंसल आउट हो गये तो इदर 54 इदर चला जाएगा तो यह माइनस का 20 X बरावर में 54 और 6 60 हो गया यहनिकी X बरावर में माइनस का 3 आंसर अगला सवाल कहरा था कुल योग के रूप में 40% से कम अंक प्राप्त करने वाले विद्यारतियों की संख्या गयात करें तो सिंपल है भाई देखो यहाँ पर हमें 40% नंबर चाहिए है तो सो में से अंक प्राप्त किये गए तो सिंपल सा देखो भाई इससे नीचे रहे होंगे इससे उपर रहे होंगे देखो इन दोनों में कितना डिफरेंस आ रहा ठीक है यह रेंज दी गई है इसा नहीं कि इतने ही नंबर वाले यह रेंज है तो यहाँ से कितना हो गया 22 दो उमीदवारों के बीच एक चुनाव में इतने परसें मत प्राप्त करने वाला उमीदवार इतने मतों से हार जाता है डाले गए मतों की कुल संख्या आसान है 100 में से एक को 35 मिले दूसरे को 65 मिले हारा जीती कितने से हुई है 30 से हुई है इसी 30 का मान 159 00 दिया गया था 100 का मान निकालना था तो डिरेक्ट काट दो 3 से 3 पंजे 15 3 तरका नो कहीं 3 पन लिखा है आंसर लगा दो 0 से कोई मतलब नहीं अगला सवाल अब इसको देख लो भाई आसान है यानि कि देखो 1 माइनस का कॉट स्कुएर ठीटा अपन में 1 अपन में कॉट स्कुएर में ठीटा माइनस का 1 यानि कि नीचे जब LCM लेंगे तो 1 माइनस का कॉट स्कुएर ठीटा upon mean cot square me theta ہو गया तो याणि की जो ये उपर लिखा था बन मैनस का cot square theta cancels ये ऊपर पहुँच जाएगा याणि की answer हो गया cot square में theta शाल एक नाविक दारह के अनकूल 10 मिनट में 2 km और दारह के पृतिकूल दो गंते में 12 km जाता दारह की चाल कää आसान है यहाँ पर मिनट में दिया गया था यहाँ पर गंटे में दिया गया था यहाँ पर गंटे में दिया गया था यहाँ पर गंटे में बनाएंगे तो हमें करना पड़ेगा भाग तो एक बटे में छे आ गया यानि कि अनकूल जा रहे है यानि कि धारा की दिसा में जा र दोनों को गटा कर दो का भाग कर दो 12 से 6 गया 6, 6 का आदा तीन अंसर ठीक है यह तो आसान सवाल था एक नाव दारा के प्रत्कूल 24 किलोमेटर की दूरी तता दारा के अनकूल 36 किलोमेटर की दूरी 10 गंटे में तै करती है और दारा के प्रत्कूल 36 किलोमेटर दारा के अनकू दूसरी कंडिशन में अनकूल गया 24 और प्रतकूल कितना गया 36 टाइम लगया उसे 12 गंटे कितना लगया 12 गंटे अब यहाँ पर एक डिस्टेंस को इसको कॉंस्टेंट कर लो इधर देखेंगे 24 दूनी 48 36 टिया 108 हो गया यह क्या बना यह 48 बना और यह 108 बना दोनों का डिफरेंस करेंगे तो 0 10 से 4 गया 6 माइनस का आया बराबर में अगर टाइम देखेंगे तो 20 हो गया 12 टिया 36 हो गया तो 16 यहाँ पर टाइम आ जाएगा वो भी किसका माइनस का आएग तो इधर आपने देखा कि 60 किलो मीटर विपरीत जाने में 16 गंटे लगते है तो भाईया हम यहाँ पर निकाल लेते 24 किलो मीटर जाने में उसे कितना टाइम लगेगा वो भी विपरीत वाला तो यहाँ पर 16 बटे में 60 गोडे में 24 तो इधर हो गया 6,24, 16,64 यहनि कि 6.4 गं गंटे लग रहे थे तो पहली कंडिशन में फर्स्ट कंडिशन में यहाँ पर उसे 6.4 गंटे लगे तो इधर कितने लगे होंगे दस से 7 गया तो 3.6 गंटे इधर लगे होंगे समझ में आई बात बस आप यहाँ से देख लो अगर हम यहाँ पर ए प्लस वी का मान निकाले यानि कि धारा की दिशा में तो डिस्टेंस 36 होगी टाइम हमारे पास 3.6 आ गया यानि कि इधर आ गया 10 हमारे पास अगर हम विपरीत वाला निकाले तो डिस्टेंस 24 होगी टाइम हमारे पास कितना हो गया था 6.4 हो गया तो अट्ठू टू 64 हो गया आर्टिया 24 हो गया और 15 बटे में यह होगे हमारे पास चाब अब हमें चाहिए ग्या धरा की चाल तो A की पावर 3 प्लस B की पावर 3 प्लस C की पावर 3 बराबर में क्या होगा? 3 A, B, C होगा और A बराबर में B बराबर में C हो तब भी यही कंडिशन फॉलो होती है अब यहाँ पर देखो सिंपल सी एक ची देख लो हमें मान क्या दिये गे थे 3? A का मान दिया गया था, A, B का मान दिया गया था, देखो क्या लिखा था, यह देखो 2B तो यहाँ पर 2B लिख लो और इंटू में 3C लिख लो तो 3 दूनी 6, 6, 3, 18, ABC अंसर अगला सावाल नेम लिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कह रहा था, एक तर्वुच के सभी कोण 60 degree से कम हो सकते हैं सभी कोण तो कभी 60 degree से कम नहीं हो सकते आप एक चीज बताओ, कम से कम अगर मान लो 50 ले लो, 50 ले लो, 50 ले लो होगा कभी कभी नहीं होगा भाई आपको कुछ ना कुछ तो ऐसा बनाना पड़ेगा कि 180 बन जाए आप 60 से सब कमी ले लोगे कैसे भी नहीं आने वाला भाई ये तो गलत हो गया ठीक है जब ये गलत हो गया तो ये चला गया ये चला गया अब हमें केबल D चेक करना है कि सही है कि नहीं ह सब्सक्राइब नहीं करना एक गलत हो गया तो सी अपने आप गलत हो गया और बीडी दोनों सब्सक्राइब निश्चित धनरासी चक्रवधी व्याजपर पांच वर्सों में तीन गुना हो जाती है तो नो गुना होने में कितना वर्स लगेगा देखो पांच वर्सों में तीन गुना इसी का बेश लेते हुए यहाँ पर क्य गुना बोला नो गुना यह धियान रखना बेश इसी का होना चाहिए और इस तरीके से बनालो यहाँ पर भी बेश क्यूकि नो गुना बोला तो तीन की पापर दो हो गई इनका गुना कर दो बस यही आ प्रतिवर्ग सेंटीमीटर पेंटिंग की लागत क्या है देखो आपको अमेसा हम बता चुके थे कि 4 पाई आरे स्कॉयर यही होता है आप यहां पर जब रेडियस 14 दी गई है 14 नहीं होगी रेडियस साथ हो जाएगी ब्यास दिया गया तो यह कितना हो जाएगा 154 हो जाएगा ठीक है अब इसको रगने के लिए एक्स रुपए लगे होंगे और टोटल रुपए हमें देने पड़े 560 यही एक्स कामान निकालना था कि प्रति सेंटीमीटर स्कॉयर कितन होगा तो इसी को सॉल्व करते हैं वाई सबसे पहले चार चोकू सूल हो गया चार दूनी आठ हो गया चार चार अठ्थे बत्तिस हो गया आंसर आ गया क्यूंकि देखो आपको हम बताते हैं 21560 बटे में हो गया हमारे पास चार गोड़े में 154 अब यहां पर देखो चार च चार पंजे 20 हो गया एक बचा चार ती बारह हो गया थीन बचा चार नहीं 36 जीरो हो गया बटे में 154 हो गया तो इदर कर लेंगे तो गयारा चौक चोड़ा पंजे सतर आंसर आगया 35 ठीक है तो थोड़ा वहत स्मार्ट वर्प कर सकते हो अगला सवाव एक संकू के आदार की तरज्या उचाई क्रमशा इतनी इतनी है जबकि एक बेलन के आदार की तरज्या और उचाई क्रमशा इतनी इतनी है संकू के आयतन और बेलन के आयत जाना ना संकू के आयतन में एक बटे तीन एक्षा आ जाता है अगर हम देखेंगे तो रेडियस इसकी पाइच गुड़े में पांच हो गई हाइट इसकी छे हो गई और हमें इसका भी पाई काट लिया किसका बेलन का रेडियस हमें पता है कि 25 बटे में दो और अच्छे 25 यह तो रेशियो बनाना था सिंपल सा था अब इसको करते हैं वही देखो सबसे पहले तीन दूनी 6 एक 7 बटे में 3 हो गया यह 3 उपर पहुंच जाएगा तो 2 माइनस का 3 बटे में 7 हो गया 7 दूनी 14 14 से 3 गया तो 11 बटे में 7 हो गया अब आ जाएगा इसका नंबर तो 1 प्ल करेंगे तो 9 बचेगा सोरी 8 से गया तो 7 बटे में ठा रहे अंसर अगला सवाल सहर क्यू से परिच्छा में उत्रीड हुए उमीदवारों की संख्या सभी सहरों से एक साथ उपस्तित हुए उमीदवारों का कुल संख्या का कितने परसेंट है तो सबसे पहले देखो क्यू म वाले आगे यानि की पास वाले आगे टोटल देख लिए होते हैं यहां पर 6, 6, 2, 8, 6, 14 की 4 हो गया हां से लगा एक हो गया यानि की 2, 2, 4, 1, 5, 4, 9 हो गया इधर करेंगे 2, 1, 3 हो गया 3, 2, 5, 5, 1, 6 हो गया यानि की 6.94 और इसी में हमें इसका देखना था 2.26 इंटो में 3 आप तो 9, 6, 15, 4, 19 हो गया कटतो रहा नहीं है किसी से तो ऐसा करते हैं पहले इससे काट लेते हैं या तो ना काटते हैं सबसे पहले गुणा कर लो 3, 6, 18, 3, 2, 6, 7 हो गया 3, 2, 6 हो गया 0 लगाओ और डारेक्ट भाग कर दो 694 से ठीक है अब देखो इसमें एक बार तो भाग आएगा तो यह सब लिखे के हुआ खतम हो गया सवाल अगर ना रुस्तास हुआ करें गुणा कर लिया गरो 9, 36 हो गया 9, 183, 84 हो गया 9, 6, 54, 54 में 8 जोड देंगे 62 देखो खतम हो गया सवाल भाई आपको कितना टाइम लगा बच्चों की तरह गया लेकिन अगला सवाल करते संस्क्रत के एक अच्छा परिच्छा में अनुवेशा के अंक गलती से 66 के बजाए 99 दर्ज किये गए थे यदि कच्छा में 55, 64 हैं तो इसे टाइपिंग तुरुटी के करण संस्क्रत में कच्छा के आउसत अंकों में कितने की ब्रदी हुई है तो सबसे पहले देखो 66, 66 को गलती से 99 यानि कि कितना बढ़ गया 33 टोटल बढ़ा होगा चातर पच्छपन ते तो एक लोगों में कितना बढ़ा होगा गयारा तिया 33 गयारा पन्ना पच्छपन पॉइंट सेक्स बढ़ा होगा अगला सवाल करते हैं 60 डिगरी के इंद्रिय कोण बाले के सेंटिमीटर तरज्या के एक ब्रत के तरज्खंड का छेतर रफल बताना है तो बाई सबसे पहले तो आपको डिविजविल्टी चेक करी लेनी है 11 कि ऐसा नहीं कि उसको छोड़ के चल सकते हो पाई यार इसका ठीटा बटे में 360 ये एरिया होता है तो 22 बटे में 7 हो गया आर कामान 21 गुड़े में 21 हो गया और ये 60 बटे में 360 हो गया तो यह यहां से 6 बार चला गया इधर करेंगे तो 70 हो गया तीन दूनी 6 हो गया इधर हो गया 11 हो गया यहने कि 231 हमारा अंसर आना था जीवन के हिस्सा, देखो, सिंपल है, जीवन और प्रवीन इनका रिश्यो दिया गया था 5 अनपात में 8, और यहां पर दिया गया था प्रवीन और कानन का रिश्यो 3 अनपात में 2, प्रवीन सेम होना चाहिए दोनों जगे पे, यानि की 24 हो गया, तो इसको 24 बनाने के सेवन से डबल जीरो दे दिया था, हमें निकालने थी किसकी जीवन जीवन ठीक है, कहीं गलत कर दिया क्या, 15, 4, 19 हुआ था, 19, 20, 49, 45 अच्छा 55 आएगा, क्योंकि उपर 11 बन रहा ना, 11 किसी से कट नहीं रहा था, इसी लिए मज़े लगा था डाउट, 11, 55 हो गया है, 11 कम 11, 6 बार, 15 हो गया, 16, 48 कहीं लिखा है, अंसर, अगला सवाल, बवानी अपने आय का 68% खर्च करती है, उसकी आय में इतने की ब्रदी हो जाती, उसके बेय में इतने की ब्रदी, उसकी बचत में कितने परसेंट की ब्रदी, देखो डारेक्ट लिखना इसको सीको, इंकम हो गया, इंकम अगर 100 है, तो खर्च कितना कर रहा, 68 कर रहा, और वहिया सेविंग कितना कर रहा होगा, 32, आय में 15% की, और कह रहा था, बेय में 10% का, और इसका अमसे पूछा था, इनका डारेक्ट गड़ा कर दो, ये 1500 हो गया, ये 680 हो गया, ये 32 हो गया, और इसको जोड़कर हमें इंकम मिल जाती है, इनका डिफरेंस कर दो, 0, 10 से 8 गया, 2 हो गया, 14 से 6 गया, 8 बटे में 32, ये डारेक्ट मान आपका निकल कर आ जाएगा, ठीक है, 48 32 हो गया, 4 दूनी 8 हो गया, 0, 4, 5, 20, इधर करेंगे, तो 8 दूनी 16, 4 बच गया, और 8 पना 40, 5 बच गया, 8, 7, 56 हो गया, क ये ध्यान रखना, ये करने का सोटेस्ट मतलब कह सकते हैं, कि इसमें जल्दी सोचना कम बढ़ता है, जल्दी आंसर आता है, अगला सवाल, एक दुगंदार 50 रुपे में 10 संतरे की दर से खरीदता है, और इतने की दर से बेचता है, उसका लाब या हानी बतानी, देखो इस को आपको कितना लिखना था, दस शक्के साथ ये हो गया सेलिंग प्राइज, कॉस्ट प्राइज हुआ सौरी, सेलिंग प्राइज बारा पंजे साथ, 24 गोड़े में 5 हो गया, यहनि कि इधर करेंगे तो ये हो गया हमारे पास 10, 60 की चीज उसने 24 में बेच दी, फायदा कितन हमारे पास 100, तो जीरो से जीरो काट लो, दो पंजे 10 हो गया, दो ती अच्छे, तो इधर करेंगे तो ये हो गया हमारे पास 14 पंजे 70 वटे में 30, यानि कि 29, 31 वटे में 3 परसेंट का क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ है, हमने यहाँ पर कुछ नहीं किया, हमने क्या किया है, 50 और 10, 54 और 12, जितनी खरीदी चीजें, उतनी हमने बेच दी बस, तो इधर भी 6 का कुणा, इधर भी हो गया 5 का कुणा, उसी का रेशियो बनाया, आंसर निकाला, अगला सा बाद, ए और बी मिलकर किसी कार को 25 दिनों में, बी और सी मिलकर 36 में, जबकि सी ये मिलकर 30 में करते हैं, एधि ये भी सी डी मिलकर इस कार को 18 दिनों में पूरा कर सकते हैं, तो डी अकेला इस कार को कितने दिनों में पूरा कर सकता है, तो सबसे पहले तो LCM ले लेते हैं सबका, सब पहले इसका देखो, 18 यो 30 का LCM कितना हो गया, 90 हो गया, ठीक है, तो ये तो 90 हो गया, अब इधर देखो कि 18 तो इसका जा चुका है, अभी 18 दूनी 36 दो इसका गाइव है, फिर 25 वाले का तो इसमें 20 लिखेंगे, 5 जा चुका है, इधर बचा कौन कौन, A प्लस B, B प्लस C, C प 36 से बाकिया, 9 दूनी 18 और 18 दूनी 36 यानिकी 25 इफिसेंसी, 30 आ गया, 5 चक्का 30 हो गया, 15 चक्का 90 पंदा दूनी 30 आ गया, इसकी इफिसेंसी, 30 वाले की 30 कैसे आ गई, 33 दूनी 36 पंजे 30, चलो ठीक है आ गया, तो 18 पंजे 95 दूनी 50, यानिकी ये इफिसेंसी बनी, अगर हम इन तीनों की इफिसेंसी निकालें, तो ये क्या बनगे, 2, A प्लस का, B, प्लस का, C, बराबर में जोड देंगे, तो 6, 5, 11, हांसे लगा, 1 हो गया, 4 और 2, 6, और 3, 9 हो गया, फिर A प्लस, B, प्लस, C कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, हमारे पास, 99 बटे में 2, अब यहा ये कैंसेल आउट हो गया, 5, 2, 10, 2, 20, याने की 200, अंसर, अगला सबाल, किसी बस्तु के लागत मूल में इतने की कमी होने पर एक दुकंदार इतने रुपे की रासी से पहले की खरीद जाने बाली बस्तु की तुलना में 15 किलोगराम अधिक बस्तु खरीद सकता है, बस्तु परसेंट की कमी हुई तो भाईया, वो 15 केजी अधिक ला सकता था, हम करें थे 100 परसेंट छूट मिल जाती, तो हमें टोटल क्वांटिटी पता लग जाएगी ना कि इतनी ला सकते थे, समझ रहे हैं नो, हम टोटली 100 परसेंट कर रहे हैं, तो 15 बटे में 75 गुड़े में हो तो 15 बना 75 हो गया, पांदूनी 10, यानि कि 200 केजी वो टोटल ला सकता था, इसका मतलब यह है कि अभी परसेंट में 6400 रुपए में 200 केजी मिल लई है, यह किसकी बात है, यह परसेंट की बात है, अब हम से पूछा था, बस तो कोई कटवती से पूर्व, यानि कि पहले, पह है, तो घटा देंगे, तो कितना बचा, 180, यानि कि 180 ये पहले कम मिल ला थे, यानि कि पहले तो प्राइज क्या रहा, 6400 रुपए की चीज लेते होंगे, 180 मिल लई होगी, तो ये प्रतिकेजी प्राइज आ गया, अब उसे 32.5% का प्राफिट चाहिए, तो इसको 32.5 बटे म है, क्या, तो सबसे पहले तो इन 0 कोड़ाटो, ठीक है, फिर इधर करेंगे, तो 37, दूनी 64 होता है, 37, 180 होगा, क्या, 57, 35 होगा, 55, 15, 3, 18 हो गया, और इधर 2 का कुड़ा कर लो सबसे पहले, 25, 10, 2, दूनी 4, 1, 5 हो गया, और 13, दूनी 26, बटे में 5 हो गया, 25 हो गया, एक अवाल में यह समझ लो, अगर वो प्रिजेंट का प्राइज पूछ लेता, तो हम 74, 200 का भाग कर देते, प्रिजेंट आ जाता, पहले हमें 15 केजी कम मिल लई होगी, क्योंकि वो कह रहा था, घटने के बाद इतनी अधिक मिलने लगी, तो वो हमने कम कर दी, 180, पहले 180 मिल लगी छूट के बाद, हमने पहले का निकाल लिया प्रत के जी प्राइज, उसमें हमने बढ़ा दिया, आंसर आ गया, ठीक है, अब यहां तो समझी गए होगे, इससे समझाना नहीं है कुछ, कि इतने परसेंट की छूट होगी, तो वो इतनी ला सकता, तो उससे जादा नही अगला सबाद, कैंसल आउट हो गया, यानि कि नो अठे बाता लास्ट में दो जीरो आ रहा है, तो कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, क्यूंकि दो जगए उनिट डिजेट पांस दे दी थी, तो हम इतना जरूर कर सकते हैं कि भाईया, दो नंबर तक कर लें, काम हो जाएगा हमारा, ठीक है, यहाँ पर क्या हो सकता है, चालिस माइनस एक करके गुणा कर लो, चाहें तेरा तिया उन्तालिस करके गुणा कर लो, चाहें आपको डारेक्ट करना आता तो डारेक्ट कर लो, तो हमें तो डारेक्ट आता है, भाई, नो अठे बातर हो गया, हांसे लगा साथ हो गया, फिर क तो दस से 5 गया 5 हो गया 11 से 7 गया 4 हो गया आंसर तो आई चुका है 15 से 8 गया 7 हो गया 11 से 8 गया 3 हो गया देखो गुणा आप लोग कर भी लेते हो गया ऐसे कर लेते हैं अगला सवाल रभी और संजू एक साथ मिलकर किसी कार को दो दिनों में कर सकते हैं संजू और महस इसे 4 दिनों में कर सकते हैं जबकि रभी और महस दो दिन में कर सकते हैं रभी को उसी कार को अकेले करने में कितना दिन लगेगा यहनि कि देखो तीनों का LCM ले लो 2, 4 और 2 LCM कितना हो गया अच्छा गुड़े में 2 कर दो बटे में करेंगे 2 दूनी 4 चार एकम चार हो गया और फिर कर देंगे यह हो गया दो दूनी 4 हमें अब किसको निकालना रभी का रभी का जब निकालना तो हमें संजू और महस का अटाना पड़ेगा तो दूसरे नंबर पर क्या लिखा एक एक करेंगे और इंटू में 2 आ जाएगा दो से दो यह कैंसल आउट हो गया एनिकी 4 दूनी 8 बटे में 3 आंसर आजाएगा अब कुछ नहीं किया देखो रभी संजू फिर लिखा संजू महस फिर लिखा रभी और महस भई देखो यह दो गया 2 यह हो गया 4 यह हो गया 2 हमने LCM ले लिया 4 efficiency एक हो गई 2 हो गई 1 हो गई में 2 आजाएगा अब यहां पर देखो बही ची जमने डारेक्ट की अगर मालो नॉर्मल सवाल होता कि तीनों मिलकर कितने दिनों में करते तो आप 4 बटे में 5 गोडे में 2 कर देते देख ले ना मैं जो हाइलाइट करने जा रहा हूं वो उतना ही तो लिखा है देखो यह वा याणि कि अगर निकालना है तो 5 माइनस का 2 याणि कि यहांपर हो गया 5 माइनस का दो बटे में 2 आप इससे ऐसा नहीं है पहली पर सवाल कुचा जा चुका है और अभी आप पूरा लिखके कर रहें तो टाइम कर रहा है तो तो आगला सबर देखो यह लिखा उपर a square minus का b square नीचे लिखा है a square minus में 2a b और plus में हो गया b square यहनि कि अगर उपर लिखें तो a minus का b और a plus का b लिखा है और नीचे अगर देखेंगे तो a minus b का whole square लिखा है यह इससे cancel out हो गया यहनि कि बचा क्या a plus b a minus b तो a का मान 3.2 और plus में हो गया 2.2 और इसी तरीके से 3.2 minus में हो गया 0.2 तो जो उपर जोड़ देंगे तो यह हो गया 4, 3.4 हो गया और यह 3 हो गया यह आजाएगा नीचे 17 वटे में 15 answer अगला सबान अब एक एक चीज तो लिखना तो नहीं समझाना तो नहीं है कि यह है यह बो है इतने तो होगे समयजदार सभी स्कूलों से किर्केट खेलने वाले विद्यारतियों की कुल संख्या और सभी स्कूलों से टेनिस खेलने वाले विद्यारतियों की कुल संख्या के बीच अंतर गयात कीजिए तो सबसे पहले किर्कट वाला ये रहा और फिर दूसरा टेनिस वाला ऐसा भी ये रहा तो देख लेते हैं वाई या तो देखो डारेक्ट अंतर करके करते चलो या तो जोड़कर एकटा गटा लो जैसे आपको ठीक लगे जैसे अगर करते तो यहाँ पर देखो जिससे जो गटा रहे हो उसी से गटा ना ऐसा नहीं कि पिलस माइनस फिर गड़बड कर दो यहाँ पर गटाया उपर से तो माइनस का 100 आया इधर हमने गटाया तो माइनस का 70 आया इधर हमने गटाया तो माइनस का 10 आया इधर हमने गटाया तो 300, 200 गया तो 100 बचा और 100 से अगर 10 और कम कर देंगे तो 90 हो जाएगा प्लस का इधर अगर हमने गटाया तो माइनस का 30 आया अब इनको जोड़ लो तो देखो यहां पर 90 कहीं जा रहा है क्या नहीं जा रहा तो कोई बात नहीं यह देखो 100 बन गया 200 210 माइनस का हो गया और यह प्लस का 90 तो यह गटाएंगे तो कितना जाएगा माइनस का 120 अंतर यही होगा अब इस पर नहीं जाना माइनस का क्योंकि हम एड़ देंड जब घटाते तो बड़े से छोटाई घटाते तो माइनस माया वो पिलस में हो जाता है बाकी आप सबको जोड़ कर भी कर सकते हैं इतने बड़े नंबर नहीं लिखें कि आप जोड़ ना पाओ ठीक है तो बो करक पाती निकालोगे तो रूट में 75 गुड़े में 12 हो गया यानि कि इसको लेख सकते हैं 25 तियां 75 और यह गुड़े में 12 बार रहती है 36 का 6 बार 25 का 5 बार तो यहां पर यह तो रूट हटी गया 30 बन गया 30 से हम क्या करेंगे 13 घटा देंगे आंसर आ गया अगला सवाल एक अर क्या सी यानि कि तीन एकन तीन अट्थे चोवेस यह तीन से एक नो काट लिया है ठीक है तो तीन हो गया तो उपर इसलिए ऐसे लिख दिया है और इधर 22 गुड़े में दो बटे में साथ हो गया देखो अब गुड़ाई भाग करना पड़ेगा एप्रॉक्सिमेट में लिखो इन दोनों को जोड़ो 9 लिखो इन दोनों जोड़ो 9-7-16 हांसे लगा एक 9-10 आंसर आ गया मतलब गुड़ा आ गया बटे में साथ कर दो साथ एकम साथ तीन बचा साथ पंजे 35 हो गया आंसर आगे आप आराम से बैठके पूरा कर लेना ठीक है बैसे भी कैलकुलेश हो गया 30-20-50 30 और 20-50 और 5-5-10 और जोड़ेंगे 60 हो गया 60-30-90-90-30-20-40-160 हो गया अगर हम इदर देखेंगे तो यह हो गया 45 45 में इदर आ जाएंगे नीचे 40 यनिकी 85 85 में 5 जोड़ा पचासी में 5 जोड़ा 90 और 90 में 20 जोड़ा तो 110 110 में 40 जोड़ा 110 और 40-30-180 आ है डिफ्रेंस करेंगे 20 बटे में 5 तो 4 कहीं आ रहा है आंसर लगा तो सेकड़े में बोला था अगला सवाल अब इसमें देखो यह तो आसान है इनका अगर गुणा कर लोगे एक बात कंपोनेंडों डिवीडेंडों आंसर आ जाएगा यहां पर अगर देखेंगे पहले खाटा यह सेम चीज़ दर कर देते खाटा लेता यह जोड़ेते एक अग्वार खटा देते तो इससे पर वी जा सकते है से इस पर भी तो यह हो जाएगा अगर हम यहां पर देखेंगे तो इसको लिख क्या सकते हैं सेक इंट सेके इंटो में को से और अपउन होगे आमारे पास साहे ने ठीक है क्योंकि साहे ने अपान में कौसे हुआ होगा वो ऊपर पहुंच गया और यह दोनों अपोजिट होते हैं कि आमारे पास को से के बचा यानि कि जो मान दिया गया था को से के का दिया गया लेकिन यहां पर गुणा तो करना ही पड़ेगा दोने में 18 हो गय प्लस में 15 हो गया आठ एक 9 करेंगे पांच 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 दस की 0 हांसे लगाए 209 बटे में 79 तो यहां पर जब कंपोनेंड लगाये तो इधर एक बार जोड़ना पड़ेगा और एक बार गटाना पड़ेगा तो इधर अगर जोड़ देंगे 9-9 अठार हांसे लगा एक हो इसका निकल कराया 288 बटे में 130 यानि कि 2 से भी काटेंगे ना तो उपर हमें 65 मिलना चाहिए ठीक है ना इधर हो गया दो इकम दो दो चौकु आट दो चौकु आट दो चक के बारा दो पंजे 10 तो साइन एक आमान लिखेंगे जस्ट अपोजिट आ जाएगा यानि कि 65 बट फिर 6 बटे में 72 आजाएगा 12 चंग 72 बारा चोक 48 ये आजाएगा पूरा चार ठीक है अब आराम से बैटके करते रहे ना पांचोकु 20 से 20 कैंसल आठ इदर हो गया आठ प्लस का चार माइनस का 3 आठ चार 12 बारा से 3 गया नो आंसर किसी दिर्वुच के 3 कोड़ों में से एक क सबसे छोटे कोड़ का दो गुना और दूसरा कोड़ सबसे छोटे कोड़ का तीन गुना सबसे छोटे कोड़ का मान ग्यात कीजिए तो देखो सबसे छोटा कोड़ ये रहा एक इसका दो गुना था एक इसका तीन गुना था तीन दो पांच और एक छे बरावर में 180 हो गया चीज होती है तो भाईया पहले डिस्टेन देख लो 500 होगी टोटल जाना है विपरीत चलना ही तो जोड़ना पड़ेगा तो 45 सोरी 42 और 48 80 90 हो गया लेकिन यह आया किलोमेटर प्रती घंटा में तो मीटर प्रती सेकेंड में 25 दूनी 50 चास 20 सेकेंड अगला सवाल अब इसको देख लो भाई यह किसमें दी गई थी एपी में आपको रूल बताया जाता होगा नाइन डी स्कॉयर इंटू में मिडल टर्म यानि की नाइन हो गया डी का मतलब हो गया क्या डिफरेंस हो गया डिफरेंस कितने का चला एक एक का तो एक B प्लस C एक बटे में दो A माइनस का B का होल इसको आ है और ओ गया प्लस में B माइनस C का होल इसको है प्लस में C माइनस A का होल सकर बसे स मेह मान रखना था आंसर यहां से भी आजाता है अगला सवार कह रहा था दोनों बरसों के लिए साखा EF के कुल बिक्री दोनों बरसों के लिए साखा C की कुल बिक्री का कितना परसेंट है तो सबसे पहले साखा EF पर पहुँचो फिर पहुँचोगे साखा C पर पहुँचो कह रहा था का कितना परसेंट है पहले इनको जोड़ लेंगे 150 फिर इनको जोड़ लेंगे तो 0, 5, 1, 6 हो गया 5 आएगा 9, 1, 10 की 0 आँसे लगाए 205 का कितना परसेंट है यह हमसे पूचा गया था 5 चोगो 20, 5 एकम 5 हो गया 5, 3, 15 हो गया अब यहाँ पर 3000 में हमें 41 से भाग करना है option का सारा लेके सबसे बड़ा क्या लिखा option में 8 लिखा है, 8 चोग 32 तो हो नहीं सकता फिर 7, 4, 28, 7 यह हो जाएगा 7, 1, 7, 7, 4, 28 answer लगा दो, बस अगला सवाग simplification यह सही है, अगर ऐसा paper आए ना तो बढ़िया है, बीच बीच में entertainment हो रहा है 3 तरका 9 हो गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 9, 6, 15, 15, 35 हो गया 6 से 2 गया, तो 4 हो गया 9 से 4 गया, तो 5 हो गया और इधर करेंगे गुड़ा तो 5 को 20 यानि की प्लस का 20 हो जाएगा तो यह 45 हो गया, यह भी 45 में, 45 से अगर हम भाग कर देंगे तो बना answer, अगला सवाल अब इस सवाल को देखो ये तो आसान है भाई, ऐसा करो aron kilometers का 18 का दोनों में भाग कर दो, इसमें भी foster का भाक कर दो, तो star का भाग किया, तो टैन 13, और इधर किया तो यह ओ गया, 1 मनस का 10 13, ठीक है अगर हम यहाँ पर भी 1 लिख लें इन 2 में तो देखो हम इसको यह लिख सकते हैं 10.45 प्लस का 10 दे रहे और अपाउन में 1.- का 10 दे रहे यह 10.45 लिख सकते हैं और यह डारेक्ट फार्मूला हो जाएगा 10.45 प्लस का दे रहे यानि कि यह बनेगे हमारे पास 10.85 ठीक है तो यह रेजल्ट आपको पता होना चाहिए 10.a प्लस बी का जो फार्मूला होता है 10.a प्लस का 10.v और अपाउन में 1.- का 10.a और 10.v देखो फार्मूले याद रखो अभी तक जितना मैंने आप्जर्व किया न सबसे ज़्यादा फार्मूले पे सवाल CHSL में पूचे गए उसके बाद CPO में उसके बाद CGL में CGL में तो बहुत रेयर पूचे गए तो यह चीज़ ध्यान रखो कभी भी पूचा जा सकता है ऐसा नहीं है यह सलेवस में नहीं है तो फार्मूले तो आप अच्छे से याद करके रखो ठीक है अगला सवाल ऐस अपनी कार चलाता है और 90 मिनट में इतने किलो मीटर और 500 मीटर की दूरी तै करता है तो बताइए उसकी औसत चाल क्या है किलो मीटर पे ती गंटे में पूचा है या अगर इसमें 1000 का भाग कर दें तो 0.5 ये किलो मीटर में हो गया प्लस में 37 हो गया और एवरेज स्पीड का फार्मूला होता टोटल डिस्टेंस अपाउन में टोटल टाइम तो 90 मिनट लग रहे थे मिनट को गंटे में करेंगे तो 60 से भाग करना पड़ेगा तो 15,90,15,60 हो गया चार उपर कर देंगे तो गुणा करना पड़ेगा न 4,25 हो गया या ऐसे लिख लेते हैं 37.5 गुडे में 4 बटे में 6 हो गया तो 4,25,4,78,2,30 हो गया चारतियों 12 और 3,15 हो गया बटे में 6 हो गया तो 6 दूनी 12,6,35 आंसर आजाएगा 25 अगला सवाल कितने वर्सों के लिए पच्छे सो रुपे का निवेस बारे पर्चेंट बारसिक साधार ब्याच की दर से किया जाए कि मिसरदन इतने रुपे का बराबर हो जाए तो भाई देखो मिसरदन इतने रुपे के बराबर हो जाए क्या मतलब बना सवाल में भाई 24,100 का हमें दे दिया ब्याच और पच्छे सो की रास्ती गोड़े में 12 इंटो में टी बटे में 100 तो बारे दूनी 24 हो गया जा चुके थे 25,400 हो गया अब टी बराबर में 8 हो गया ठीक अब लिखा हुआ समझ में नहीं आएगा क्योंकि सवाली इसी टाइफ का है आगे देखते हैं एक संख्या पहले 10% गटाई जाती है फिर इतनी बड़ाई जाती है और फिर 20% गटाई जाती है संख्या में सुध्य कमी परसेंटेज क्या है देखो इसको एक तो हम फार्मूले से कर सकते हैं ए प्लस वी माइनस का ए भी अपाउन में अंडेट यहां पर प्लस माइनस करो ठीक है जो भी होगा उस तरीके से एक सकसेसिव मैथड होता है उससे कर सकते हैं बढ़िया लगे जिससे भी केलकुलेशन आप फास्ट कर पा रहे हैं उससे करो मुझे इससे आसान लगता है इसलिए इससे करता हूँ जैसे मैंने यहां देखा यह गटाई गया रही है यह बढ़ाई जा रही है और इधर यह भी गटाई जा रही है यानि कि 17 दूनी 34, 3.4 और कम करना पड़ेगा यानि कि total कितना हो गया 6.4 अब 6.4 ये कमी हुई है और कमी की बात कर रहा है ये आतो रहा है 6.4 आप अगर जैसे कर पाओ calculation fast होनी चीए बस इससे इलावा कुछ नहीं समझ गयोगे कि मैंने किया इसी फार्मूले का यूज अब आप कैसे कर रहा है ये आपके उपड़ेपेंट करता है यदि गराक द्वारा खरीदे गए बिविन उत्पादों का कुल बिक्रे मूले 3000 रुपए से कम है तो एक बिक्रेता 12% की चूट प्रदान करता है और यदि सभी उत्पादों का कुल बिक्रे मूले 3000 रुपए से अधेक है तो 15% की चूट प्रदान करता है आनंद को 900 रुपए मूले पर 69% का मार्जन अर्जित करने के बाद बेची गई और साथी 1900 रुपए के क्रे मूले बाली एक जैकेट भी 6% के मार्जन के बाद बेची गई बिलके निप्टान के लिए आनंद का कितना बुक्तान था सवाल ये कह रहा है कि जैसे 900 रुपए की कोई चीज थी उस पर 6% का मार्जन लिया गया परसेंट का मार्जन लिया गया यनिकि एक सो नौ रुपए में बेची गई होगी सो की चीज अगर यही चीज हम देखें कि जो 1900 की थी उस पर 6% का मार्जन लिया गया यनिकि 106 वटे में सो में बेची गी तो यहाँ पर देखें कि ये कैंसल आउट हो गया नो नेम एक्क्यासी यनिकि ये 981 हो गया इधर ये कैंसल आउट उनिस चक्का 114 हो गया 19 से कम 19 और एक कितना हो गया बीस हो गया टोटल कितने की हुई चीज पांच आठ एक नो हो गया और नो हो गया उन्तेस्व पच्चानवे की हुई जाके ठीक है तो ये किस से 3000 से कम है तो कहने का मतलब सवाल का क्या था कि अगर चीज है हमारी एक सेकंड रुको ये रहा हमारे पास ये 3000 से कम है तो 12% की चूट 3000 रुपे से अधेक है तो 15% की चूट मिलेगी लेकिन हमारे जो सवाल था वो कौनसी क्राइटेरिया में आ गया भाई ये तो आप समझी गए ना बस खतम हो गया 12% वाली चूट में आ गया यानि कि 2995 पर 12% की चूट देंगे तो ये 88% में बेचना होगा अब इसमें गुणा कर देते हैं 11 गुणे में 8 लिख सकते हैं इसको 8 का गुणा करेंगे तो 8 पनने 40 हो गया 8 ने 72 हो गया 72 और 4 चेतर हो गया 8 ने 72 और 7 यानि कि और 8 दुनी 16 और 7 23 अब गुणे में 11 11 का तो आसान होता है 6 लिख दो 6 9 6 15 9 3 12 1 13 हो गया 3 2 5 1 6 हो गया और 2 हो गया बटे में कितना था 10 क्योंकि 10 इससे कट चुका है ऐसे करके कर लो तो यह आजाएगा हमारे पास 26 35 दिसमलब 6 11 का गुणा करना हम बचा चुके इसी वीडियो में तो आपको पता होगा डारेक्ट हम कैसे कर सकते थे ठीक है अगला सवाल करते हैं एक तरभुज के कोणों का अनपात इतना है तो तरभुज संगत भुजाओं का अनपात क्या होगा भाई देखो अगर हम समय 30 का गुणा कर दें तो यह 90 वन गया 60 वन गया 30 वन गया अब तो यह भी अगर रेशियो नहीं पता है तो फिर भगवानी जाने तुम क्या करोगे 60 हो गया यह 90 हो गया अगर यह 1 है यह 2 होगा तो यह देखो यहां पर एक लिखा एक मतलब 30 के सामने बुजा क्या एक है यहनी ही पहले एक आजयेगा दूसरे पर लिखा 60 60 के सामने बुजआ क्या रोट थिरी है तीसरे पर बचा हुआ दू आ जाहेगा आंसर लगा दो ठीक है अगला सवाल एक गन की बुजा की लंबाई इतनी एक गन का आयतन क्या होगा अगला सवाल एक खुदरा विक्रेता अपने सामान का मूल ले एक इतना बढ़ा कर अंकित करता है और इतने की छूट देता है कह रहा था क्रेमूल इतने रुपए है तो वि पास इधर करेंगे तो 5 रहेगा ना 16, 5, 80 हो गया 16, 17, 112 में 8 जोड़ देंगे तो 120 हो गया पारा रहती है 36 खत्ब ये 5 नहीं होता तो और जल्दी निकलाती लेकिन 5 जब तक अटाओगे नहीं तब तक युने डिजिट आपको मिलेगी नहीं ठीक है तो इस तरीके से कर लेना अगला सवाल करते हैं बाकी आराम से आप करते रहे ना पूरी कल्कुलेशन कुछ बचा नहीं है बैसे भी उसमें करने के लिए अब यहां पर देखो इधर अका देखेंगे यह डिवाइड है तो सबसे पहले डिवाइड होगा उसके बाद गुणा होगा तो इधर करेंगे सबसे पहले तो डिवाइड चार दूší आट हो गया चार दू छे हो गया च्छे दूह बार्य हो गया बारह चोक अरतालिस हो गया यजर सोले हो गया उसका डिफेरेंस देखें, तो ऐसे ही कर लो, पूरा, चोओवन हो गया बटे में 64, 240, 250 गया तो देट सों से 4 कम, 140 बटे में 240 हो गया, अब इदर करेंगे तो 3 दूनी 6 हो गया 6 और 187 हो गया, 7 बटे में दो माइनस का, इदर करेंगे तो 5 शो कुब 20 और 21 बटे में 4, माइनस का अंदर गुणा कर देंगे तो 21 बटे में 4 माइनस का 7 बटे में 2 होगा और ये पिलस हो जाएगा क्योंकि माइनस का अंदर हमने कर दिया क्या गुणा कर दिया अब इसकी वाई कैलकुलेशन बची है तो सबसे पहले तो यहाँ पर भी 2 का गुणा कर लो यहाँ पर भी 2 का गुणा कर लो साथ दूनी 14 और 21 का डिफरेंस कितना आ गया साथ बटे में 4 आ गया अधर प्लस कर देंगे 274, 236, 212, 224 हो गया यहने कि 120 तो LCM में आ गया 4, 3, 12 हो गया तो इधर कर लेंगे तो 3, 7, 18 हो गया और 2 हो गया बटे में 120 हो गया अब यहाँ पर देखो आंसर कितनी आसानी से आ सकता है और कुछ करना ही नहीं है आपको क्यों कि देखो हमें इन डिजिट 3 चाहिए तो इसमें गुणा करोगे 0, 7 जोड़ोगे 7 आया इसमें 0, 7 आएगा इसमें जोड़ोगे 0, 0 हो गया 1 आएगा इसमें किया, 2, 0 हो गया 3 जोड़ोगे 3 आएगा यह एऱ डिजिट बाकी आप कर सकते है 12, 24 हो गया यहन weit 240 में गटाएंगे तो 8 से 4 गया 4 हो गया 3 हो गया टू एक्सी पावर में 4, अगर हम इधर करें क्या, कि इधर भी 2 जोड़ दें, और इंटू में 2X, इंटू में 1 अपॉन में 2X कर दें, फिर बराबर में अगर हम देखेंगे, तो 1, 4, 1, 5, 9, और यहां पर हो जाएगा, प्लस में 2, और इधर भी सेम चीज करतें, तो यहां प आपको ध्यान रखनी है, कि फरजी में 2 को लिए-लिए गूम रहे, कोई मतलब नहीं वनेगा उस चीज का, तो हम इस चीज को क्या करते हैं, यहां से इग्नोर कर देते हैं, यह अटा दो, और इधर भी अटा दो, कोई मतलब ही नहीं उस चीज का, बाकी अगर देखो, हम दो तरफ दो जोड़ेंगे, इधर भी दो जोड़ा, इधर भी दो जोड़ा, तो यह बन गया 145, 15 और यहां पर 921, यह बन जाएगा, अब इसको निकालने का तरीका देखो, अगर हम 110 का whole square कर दें, तो यह 121 हो गया, डबल 0 हो गया, अगर 120 का whole square कर दें, तो 144 हो गया, यहां यहां पर जो नमबर है, वो इसी के बीच में रहा होगा, या दो हमारे पास नमबर क्या बनेगा, मतलब लास्ट में 9 होता, तब square में 1 हो गया, यह तो एक होता तब आता, तो देखो, इसके बीच में, यह 111 हो 119 हो 19, अब आपको एक ची और पता है, अभी आपको 2 जोड़ पड़ेगा और whole square बनाना है तो यह तो हम लहीं नहीं सकते अब ऐसे भी देखो यह inclined किदर हो रहा है 144 की तरफ हो रहा है तो हम बहां से कर सकते थे तो यह अंडर root किया यह आगया हमारे पास x square प्लस में 1 upon में x square का माना जाएगा कितना आ गया 119 फिर से दोनों तरफ दो जोड़ देंगे यानि कि x प्लस का 1 upon में x हो गया दो जोड़ेंगे तो यह 121 हो गया यानि कि यहाँ पर क्या आ गया 11 आंसर आ गया अब यह समझाने में इतना टाइम लगा है अगर आपकी practice अच्छी होना तो आपको यह निकालना था कि यह whole square कितने का बन रहा है फिर तो आपको पता ही कितनी जल्दी हो जाएगा यह लिखने में समझाने में टाइम लगा ना आप खुछ से भी देख सकते हो इस चीज को अगला सवाल यह भी सेप्ट हमारी समाप्त हुई यानि 28 की सेप्ट बन समाप्त हो गई आसा करते हैं आपको solution समझ में आ रहा होगा अच्छे से बागी पढ़ते हो क्योंकि competition अच्छे level का है बहुत healthy competition होने वाला है ऐसा नहीं है कि आपको यह special time मिलाता इतना gap हो गया था जो सब को ही मिलाता तो सभी पढ़ रहे थे ठीक है चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के जै हिन जै भारत